अक्सर स्टूडेंट्स इस बात से कंफ्यूज रहते हैं कि माइनस ए minus B का होल स्क्वायर क्या होगा ओके वो ये तो जानते हैं कि ए प्लस बी का अगर होल स्क्वायर एक्सपैंड करना हो तो आएगा a square plus two a b और प्लस बी स्क्वायर ठीक है ना? इसी तरह अगर ए minus B के होल स्क्वायर को एक्सपैंड करना हो तो हो जाता है a square minus two a b plus b square. लेकिन कन्फ्यूज़न ये होता है कि माइनस ए minus B का होल स्क्वायर क्या होता है। तो मैं आप लोगों से बोलना चाहूँगा कि ज़रा ये देखो ना कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर ये हुआ क्यों था। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्यों हुआ था a square plus two a b plus b square? क्योंकि ए प्लस बी के होल स्क्वायर का मतलब था कि हम ए प्लस बी को ए प्लस बी से मल्टीप्लाई करें, राइट? ए प्लस बी को ए प्लस बी से मल्टीप्लाई करें। तो जब ए ने ए को मल्टीप्लाई किया तो हमको मिला ए स्क्वायर, जब ए ने बी को मल्टीप्लाई किया तो हमें मिला ए बी प्लस, जब बी ने ए को मल्टीप्लाई किया तो हमको मिला बी ए, बी ए लिखो या ए बी लिखो, सेम चीज़ है। देन जब बी ने बी को मल्टीप्लाई किया तो हमको मिला बी स्क्वायर, ओके। अब देखो ए स्क्वायर हमारे पास है, a b plus a b हो जाएगा टू ए बी और प्लस बी स्क्वायर। इस तरह से आपको मिला था a square plus two a b plus b square. इसी तरह आप ए minus B के स्क्वायर को यूँ लिख सकते हो, a minus b into a minus b. Solve करने पर आपको मिलेगा a square minus two a b plus b square. तो फिर यहाँ कन्फ्यूजन क्यों है, यहाँ भी उसी तरह से ज़रा देख लो क्या आएगा, और वापस से फिर इसको याद कर लेना ताकि नेक्स्ट टाइम कभी ज़रूरत पड़े तो एक्सपैंड ना करना पड़े। माइनस ए minus B का अगर होल स्क्वायर है तो आप माइनस ए minus B को दो बार लिख दो, ओके, ये स्क्वायर नहीं लगेगा, माइनस ए minus B को दो बार लिख दो। अब मल्टीप्लाई कर लो तो माइनस ए minus A को मल्टीप्लाई करेगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ए इंटू ए स्क्वायर हो जाएगा। Then minus a minus b को मल्टीप्लाई करेगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और a into b a b हो जाएगा, ओके। उसके बाद minus b minus A को मल्टीप्लाई करेगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और बी ने ए को मल्टीप्लाई किया तो ए बी हो जाएगा। फिर minus b minus B को मल्टीप्लाई करेगा तो माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा और b into b b square हो जाएगा। तो आप देखो क्या आ गया, a square plus two a b plus b square आ गया, ओके। ये वही एक्सपेंशन है जो ए प्लस बी के होल स्क्वायर को एक्सपैंड करने के बाद आया था। मैंने रीज़न के साथ बता दिया है कि देखो ये दोनों सेम ही आ रहे हैं। तो स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं कि अगर माइनस ए minus B का होल स्क्वायर है तो इसमें कुछ नेगेटिव क्यों नहीं आया, सब कुछ पॉजिटिव क्यों हो गया। तो देखो एक्सपैंड करोगे ना और मल्टीप्लाई करोगे ना तो सारे नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव बन जाते हैं। इस वजह से आपको एग्जैक्टली वही मिलता है जो ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर मिलता है, ओके। चलो अच्छा, आप अगर ये चाहते हो ना कि मैं आइडेंटिटी की हेल्प से ही बताऊं, एक्सपैंड ना करूं, तो भी समझ सकते हैं इसको, ओके। जैसे मैंने माइनस ए minus B का होल स्क्वायर लिखा हुआ है, ओके। आप चाहते हो सर वो जो ए प्लस बी का होल स्क्वायर मुझे पता है उसकी हेल्प से बता दीजिए, या ए minus B के होल स्क्वायर की हेल्प से बता दीजिए। तो क्या करेंगे, तो बेटा पहले मैं इसमें माइनस ले लूँगा कॉमन। जब मैंने माइनस ले ली कॉमन तो ये क्या हो जाएगा, ए प्लस बी हो जाएगा, ठीक है ना। इस पूरे को मैंने बंद कर दिया ब्रैकेट में और ऊपर होल स्क्वायर जो लगा था वो लगा दिया।
अब देखो क्या है, इस ब्रैकेट में जो कुछ भी है उस पर होल स्क्वायर लगा हुआ है, माइनस के ऊपर भी होल स्क्वायर है, ए प्लस पर भी होल स्क्वायर है। तो माइनस पर स्क्वायर होने का मतलब ये है कि माइनस को माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे और माइनस को माइनस से मल्टीप्लाई करोगे तो प्लस आ जाएगा। उसके बाद सिर्फ ए प्लस बी पर होल स्क्वायर बचेगा और ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus two A B plus B square. I hope इस तरह से आपको क्लियर हो गया होगा।